भगवान को प्रसन्न करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? क्या भगवान धूप, दीप, अगरबत्ती, प्रसाद से खुश हो जाते हैं? अगर ऐसा होता तो लाखों लोग, हजारों लोग प्रतिदिन भगवान को अच्छे से अच्छा प्रसाद चढ़ाते हैं, अच्छे से अच्छी फूलमाला चढ़ाते हैं, अच्छे से अच्छा श्रृंगार करते हैं, लाखों करोड़ों लोग। क्या रोज लोग अमीर हो जाते हैं? लोग रोज लोगों की नौकरी लग जाती है? क्या लोगों के कष्ट दूर हो जाते हैं? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। भगवान का सिर्फ एक ही नियम है। भगवान का ये नियम है कि मेरे द्वारा बनाई गई हर एक चीज का तुम सम्मान करो। सबसे पहला नियम, मैंने जो नियम बनाए, रूल बनाए, उसका सम्मान करो। मैंने इंसान बनाया, जानवर बनाया, पेड़ बनाया, फूल बनाया, ये संसार बनाया, इसकी हर एक चीज का तुम सम्मान करो। जब तुम इन सब चीजों का सम्मान करने लगोगे तब तुम्हारा सम्मान, यश, कीर्ति अपने आप बढ़ जाएगा। एक तरफ आप भगवान को फूल माला चढ़ाएं और दूसरी तरफ आप अपने घर के बड़े बुजुर्गों का अनादर करें, तो ये न, ये पूजा, ये भक्ति किसी काम की नहीं। एक तरफ आप भगवान की भक्ति करें, दूसरी तरफ कमजोर लोगों को सताएं, तो ये भक्ति किसी काम की नहीं। तो ईश्वर की सृष्टि में अगर आपको कुछ अच्छा करना है, बड़ा इंसान बनना है, तो सभी का भला करना सीखिए। जितनी भलाई करेंगे उतनी बढ़ाई आपकी होगी। मेरा नाम है Astrologer SachinSikka। मैं आपके लिए लेकर आया हूं तीन शुभ संकेत जो दिसंबर माह में आपकी किस्मत को चमका सकते हैं। ये संकेत आपके जीवन में खुशियां ला सकते हैं, प्यार ला सकते हैं, प्रसन्नता ला सकते हैं और आपको खुश कर सकते हैं, क्योंकि इनमें छुपा हुआ है ईश्वर का आशीर्वाद। आइए शुभारंभ करते हैं आपकी राशि से। ये जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। इस वीडियो में हम बात करेंगे VrishchikRashi की। ध्यान से देखिए ग्रहों की व्यवस्था को। ग्रहों की व्यवस्था किस प्रकार से सजी हुई है इस कुंडली में, गोचर कुंडली में। यही कुंडली आपके लिए आपके सौभाग्य के दरवाजे खोलेगी। पहला शुभ संकेत प्राप्त होगा VrishchikRashi वालों को सूर्य की कृपा से। सूर्य लग्न में है, फिर द्वितीय भाव में चले जाएंगे। मंगल और सूर्य का पराक्रम यानी साहस योग भी यहाँ पर बनेगा। आप सभी का ध्यान रखेंगे, सभी का ध्यान आपकी तरफ आकर्षित होगा। मजबूत दिमाग होगा, मजबूत शरीर होगा, आप आगे बढ़ेंगे। सफलता की राह पर आप खुद को आगे बढ़ता हुआ देखेंगे। आपका आत्मविश्वास बढ़ा हुआ होगा। सफलता आपके कदम चूमेगी। आपके अंदर शानदार दृढ़ संकल्प शक्ति होगी। आप दूसरों पर निर्भर नहीं होंगे। जीवन के लक्ष्य स्पष्ट होंगे कि हमें क्या करना है, कब करना है, कैसे करना है। जीवन में कोई भटकाव नहीं होगा। स्थायी आजीविका होगी। जिनकी, अ, काम धंधे डामाडोल चल रहे थे, जिसमें स्थिर कमाई नहीं थी, अब उनकी कमाई स्थिर हो जाएगी। जो कच्चे थे वो पक्के हो जाएँगे। ईमानदारी जितनी रखेंगे काम में उतनी बड़ी तरक्की पाएँगे। सरकार से लाभ होगा, विदेश से लाभ होगा, विदेशी नौकरी में लाभ होगा। हिम्मत से आप बड़े बड़े काम कर लेंगे, आपके अंदर हिम्मत की, ताकत की कोई कमी नहीं होगी। सिर्फ अपनी आँखों देखी पर विश्वास करेंगे, सूर्य आपको बड़ा लाभ कराएँगे। विदेश जाकर पढ़ाई भी की जा सकती है जो लोग इच्छुक हैं और योग्य हैं। सीनियर लोगों का तालमेल आपको देखने को मिलेगा कार्य क्षेत्र में, बड़े लोगों का आशीर्वाद मिलेगा जिससे सफलता और बड़ी हो जाएगी। आपको जीवन में आदर और सम्मान भी मिलने वाला है, रिस्पेक्ट मिलने वाली है, आपकी खोई हुई इज्जत वापस आने वाली है। आपकी लड़ाई में आप जो भी लड़ाई लड़ेंगे, चाहे वो काम से है, व्यापार से, उसमें जीत हासिल होगी। सूर्य मंगल आपको आत्मनिर्भर बना देंगे, करियर बढ़िया होगा, आप दुनिया की नज़रों में छा जाएँगे, आपके करियर की शानदार शुरुआत होगी, शरीर भी मजबूत होगा, दिमाग भी मजबूत होगा, वक्त भी मजबूत होगा, आपकी हर जगह तारीफ होगी। शनिदेव आपको दे रहे हैं दूसरा शुभ संकेत, जो कि चौथे घर में बैठे हुए हैं, तो शश योग की वजह से आपके जीवन में बहुत लाभ होगा। संपत्ति, धन, प्रॉपर्टी वगैरह के फंसे हुए मसले हल हो जाएँगे, नई प्रॉपर्टी भी बन सकती है, बढ़िया तरक्की होगी, शत्रुओं से, परेशानियों से मुक्ति मिलेगी और कर्जों से, परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। आप शनि आपको मुसीबतों से बचाएँगे, आपके घर के बड़े बुजुर्गों की सेहत को भी दुरुस्त करेंगे। तीसरा शुभ संकेत जो आपको मिल रहा है, गुरु छठे घर में होंगे तो आपकी मेहनत आपके काम आएगी, आपके पिता की तरक्की होगी, विदेश से लाभ होगा, बड़ों के नाम पर जितना दान करेंगे उतना लाभ मिलेगा, आपने जो मेहनत की है वो आपको रिजल्ट देकर जाएगी। और केतु भी कहीं पीछे नहीं है, केतु भी ग्यारहवें भाव में बैठे हैं तो आपको मंगल ही मंगल आपका करेंगे, आपको मालामाल करेंगे। कितना भी कठिन वक्त क्यों ना हो, कितनी भी कठिन परिस्थिति क्यों ना हो, कितना भी कठिन काम क्यों ना हो, असंभव को भी संभव करना कोई VrishchikRashi वालों से सीखे इस महीने में। आपकी किस्मत आपका साथ देगी, आप कठिन से कठिन वक्त को भी जीत लेंगे। आप धर्मार्थ की तरफ जितना जाएँगे, यानी धर्म का काम जितना करेंगे, उतना आपको शोहरत, धन, दौलत सब कुछ मिलेगा। आप भाग्यशाली रहेंगे, बड़े बड़े फैसले, बड़े बड़े नेतृत्व आप चुटकियों में कर लेंगे। केतु जब देने पर आता है तो रुकता नहीं है, केतु जब देने पर आता है तो अच्छे अच्छों के भाग्य बदल देता है। ग्यारहवें घर का केतु आप माने या ना माने, अगले 18 महीने, दिसंबर ही नहीं, आने वाले 18 महीनों में आपके जीवन में सुख शांति लेकर आ रहा है, धन दौलत लेकर आ रहा है। थोड़ा सा अपनी जुबान को कंट्रोल रखिएगा, थोड़ा सा हर काम में शक मत करिएगा, मिसअंडरस्टैंडिंग मत पालिएगा, तो फिर आपके वारे न्यारे हो जाएँगे। यकीन मानिए, केतु आपको वो आशीर्वाद देंगे जिससे आपके नाम का झंडा, आपके नाम का परचम लहरा जाएगा। केतु आपको धन देगा। बुध जब जब गोचर में तृतीय भाव में आएँगे, पूरे क्या कहते हैं 18 महीनों तक, यानी 2024 तक भी, दिसंबर से लेकर अगले कुछ महीनों तक, जब जब भी बुध गोचर में तृतीय भाव में होंगे और मजबूत स्थिति में होंगे, शुभ ग्रहों से दृष्टिगत होंगे, तब तक आपके जीवन में राजयोग बनेगा। बृहस्पति गुरु को ठीक रखें, केतु आपको वो लाभ दे देंगे जो शायद आपने सपनों में भी नहीं सोचा होगा। एक अच्छा समय है, इस समय का सदुपयोग करिए, इस समय को शानदार बनाइए। बस एक चेतावनी मैं आपको दूंगा यहाँ पर, वो चेतावनी ये है कि अगर आप शादीशुदा हैं तो अपने जीवन साथी से बड़े विनम्र तरीके से बात करें, लड़ाई झगड़ा ना करें, चाहे पति पत्नी की बात हो, जीवन साथी की बात हो, चाहे प्रेमी प्रेमिका की बात हो या फिर व्यापारिक पार्टनरशिप की बात हो। यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना होगा। और गर्भवती महिलाएं, अगर उनका गर्भ तीन महीने का है, तीन महीने पहला दूसरा तीसरा महीना चल रहा है, तो थोड़ा सा विशेष सावधानी रखें। और जिनका गर्भ इससे बड़ा हो गया, चौथे पांचवें छठे महीने का है, तो उनको कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होने वाली। बहुत अच्छा समय है, छोटी छोटी सी दिक्कतें हैं, ये सावधानियां आप रख लीजिएगा। VrishchikRashi वालों, आपका मंगल ही मंगल होगा, आपके नाम का पराक्रम चमकने वाला है, आपके नाम का झंडा लहराने वाला है। ये संकेत चाहे शनि के हों, चाहे सूर्य और मंगल के हों या केतु के हों, ये आपके जीवन में दिसंबर के महीने में प्यार और पैसा और शांति और सद्भाव लेकर आएंगे। अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे कमजोर हैं तो फिर आपको अपनी जन्म कुंडली की जांच करानी चाहिए ताकि आपको भी सही रिजल्ट मिल सके। दिए गए नंबरों पर संपर्क करके अपनी जन्म कुंडली की जांच जरूर कराएं और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखें। जय श्री राम।